आइए जानते हैं, बहुत सारे साथी क्वेश्चंस कर रहे हैं कि old tax regime और new Tax regime kya hai और किसमें बेनिफिट रहेगा, किस टैक्स सिस्टम के माध्यम से जो आपका सैलरी पे टोटल टैक्स है इनकम पर वो कम बनेगा, बेनिफिशियल होगा आपके लिए। तो आज की वीडियो में वही जानेंगे, बने रहिए हमारे साथ, वीडियो को पूरा देखिएगा, आपको पूरी जानकारी बताएंगे और आपको इससे मदद मिलेगी कि आपको कौन सा Tax regime चूज़ करना चाहिए ज़्यादा बेनिफिट के लिए। तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं old tax regime से। यहाँ पर सबसे पहले वो देख कैंडिडेट देख सकते हैं जो 60 इयर्स से कम ईयर्स के हैं, जिनकी उम्र 60 साल से कम है। तो यहाँ पर देख सकते हैं जो old tax regime की tax slabs हैं वो up to 2.5 lakhs tax nil है, यानी 2.5 लाख तक कोई टैक्स नहीं पड़ेगा। अगर उससे ऊपर है 2.5 लाख से 5 लाख के बीच 5% और 5 लाख से 10 लाख के बीच 20% और 10 लाख से ज़्यादा है तो 30%। ये किस तरह से, जैसे 5 लाख से 10 लाख के बीच बीस परसेंट बोला गया है, it mean 5 से 10 के बीच का डिफरेंस हुआ 5 लाख, तो 5 का 20% इस तरह से, और 10 लाख से ऊपर है तो 30%। वहीं पर अब आ जाते हैं जो एग्जेम्पशन लिमिट है, यहाँ पर जो old tax regime यानी पुराना टैक्स स्लैब है उसमें 2.5 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है, ज़ीरो है। अब बात आती है उन कैंडिडेट्स के लिए जो 60 साल से ऊपर हैं लेकिन 80 साल से कम हैं, सो सीनियर सिटीजन्स हैं, उनके लिए जो 3 लाख का टैक्स जो है एग्जेम्पशन रखा गया है स्लैब, 3 लाख तक कोई टैक्स नहीं है उन पर, और 3 लाख से 5 लाख के बीच 5% रहेगा, और 5 लाख से 10 लाख के बीच 20% और 10 लाख से ज़्यादा का अमाउंट होगा तो 30% टैक्स आएगा। यहाँ पर क्लियर देख सकते हैं, उनके लिए जो है 3 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है सीनियर सिटीजन के लिए। वहीं पर आ जाता है मोर सीनियर सिटीजन, जिसे बोलते हैं सुपर सीनियर सिटीजन, 80 साल से या उसके ऊपर के, तो इन्हें 5 लाख तक टैक्स में छूट दी गई है। 5 लाख की इनकम पर कोई टैक्स नहीं रहेगा। 5 से 10 लाख के बीच का 20% और 10 लाख से ऊपर है तो 30% टैक्स रहेगा। यहाँ पर एग्जेम्पशन लिमिट देख सकते हैं, 5 लाख तक कोई टैक्स नहीं है। तो ये तो बात हो गई old tax regime की। अब जान लेते हैं new Tax regime kya hai. यहाँ पर देख सकते हैं जो बजट 2023 अपडेटेड हुआ था, क्योंकि new Tax regime दो बार हुई है और फाइनली जो अपडेटेड है अभी रिसेंटली चल रही है, उसके बारे में हम आपको बता रहे हैं। तो इससे पहले जो अपडेट हुई थी उसमें 2.5 लाख तक टैक्स जीरो रखा गया था, लेकिन अब जो अपडेट हुई है रिसेंटली जो लागू है वो उसमें 3 लाख तक कोई भी टैक्स नहीं है। ओके, तो यहाँ पर उसके बाद 3 लाख से ऊपर और 6 लाख तक के बीच के अमाउंट का आपको 5% देना होगा, और 6 लाख से ऊपर और 9 लाख तक के अमाउंट का जो है 10%। यहाँ पर देखिए जो 15,000 रुपया लिख कर आ रहा है, इसका मतलब ये 5% on income exceeding raise 3 lakh, जो 3 से 6 लाख के बीच का 3 लाख रुपया बना था, उन 3 लाख का 5% जो है कितना हुआ, 15,000 रुपया। तो वो 15,000 रुपया अगले में जुड़ जाएगा, क्योंकि आपको टोटल टैक्स निकालना है।
ठीक है, हर कैटेगरी में परसेंटेज के हिसाब से जो भी टैक्स निकलता है उसे ऐड करते जाना है। तो उसी हिसाब से ये पंद्रह हज़ार अगली स्टेप में जुड़ गया तो छः लाख से नौ हज़ार के बीच जो तीन लाख का अमाउंट बन रहा है उसका दस परसेंट लग जाएगा, तो वो दस परसेंट और ये पंद्रह हज़ार अगली स्टेप में पहुँच जाएगा पैंतालीस हज़ार। तो नौ लाख से बारह लाख के बीच का जो है अमाउंट रहेगा पंद्रह परसेंट रहेगा। उसके बाद बारह लाख से पंद्रह लाख के बीच का बीस परसेंट और पंद्रह लाख से ऊपर का अमाउंट अगर जाता है किसी कैंडिडेट का तो तीस परसेंट टैक्स देना होगा। यहाँ पर देखिए New Tax Regime में standard deduction को शामिल किया गया है। अगर आपकी सैलरी में मतलब बन रहा है तो पचास हज़ार की छूट मिलेगी। वहीं पर सीनियर सिटीजन को फिफ्टी टू थाउजेंड का standard deduction छूट के लिए दिया गया है। और यहाँ पर टैक्स एग्जेम्पशन रखा गया है, मतलब तीन लाख रुपया है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं देना पड़ेगा। आगे और बताएंगे कि अगर New Tax Regime आप चूज करते हैं तो कितने ज़्यादा अमाउंट से आप टैक्स फ्री रह सकते हैं। और वहीं पर जो सीनियर सिटीजन के लिए स्लैब्स आती है, तीन लाख तक जो है कोई टैक्स नहीं है। तीन लाख से पाँच लाख के बीच पाँच परसेंट, पाँच लाख से दस लाख के बीच बीस परसेंट और दस लाख से ऊपर का अमाउंट रहेगा तो तीस परसेंट हो जाएगा। वहीं पर सुपर सीनियर सिटीजन जो है अस्सी साल से या अस्सी साल के ऊपर है तो पाँच लाख तक कोई टैक्स नहीं है, पाँच लाख से दस लाख के बीच बीस परसेंट है और दस लाख से ज़्यादा है तो थर्टी परसेंट टैक्स लगेगा। और यहाँ पर देख सकते हैं जो इनकम टैक्स रिबेट मिलने वाली है, यानी आपको टैक्स में छूट मिलने वाली है बजट ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में। तो अभी तक क्या था, इससे पहले जो था अंडर सेक्शन एटी सेवन ए के तहत पाँच लाख तक, लेकिन अब आपको सेवन लाख तक का जो है टैक्स में छूट मिलेगी। अगर आपकी टोटल इनकम सेवन लाख है तो आप पर कोई टैक्स नहीं पड़ेगा according to new tax regime जो अभी चल रही है। ओके, और जो old tax regime में पहले क्या था, पाँच लाख तक था, तो क्योंकि बारह हज़ार पाँच सौ बन रहा था तो ये बारह हज़ार पाँच सौ पे टैक्स छूट मिल जाती थी। लेकिन New Tax Regime में क्या है, पच्चीस हज़ार जैसे आपका बनता है तो आपका जो टैक्स में छूट मिल जाएगी। इसका मतलब ये हुआ अगर आपका अमाउंट साढ़े सात लाख तक हुआ है आपका total annual income, I mean साढ़े सात हुआ, इसका मतलब साढ़े सात से आप फिफ्टी थाउजेंड को स्टैंडर्ड डिडक्शन जो है माइनस कर दीजिए, अब बचा सात लाख, तो सात लाख का आपका जो टैक्स निकलेगा वो पच्चीस हज़ार निकलेगा और पच्चीस हज़ार पर आपको रिबेट मिल जाएगी, यानी छूट मिल जाएगी। इस तरह से New Tax Regime के हिसाब से आपकी साढ़े सात लाख की एनुअल इनकम पर ज़ीरो टैक्स रहेगा। ये क्लियर है। तो इस हिसाब से देखा जाए तो old tax regime और New Tax Regime में New Tax Regime आपके लिए ज़्यादा बेनिफिशियल रहने वाली है। आगे बढ़ते बढ़ते वहीं जान लेते हैं deductions and exemptions new tax regime versus old tax regime कि New Tax Regime और old tax regime में कौन कौन से डिडक्शंस मिलते हैं आपको टैक्स में छूट के लिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं पार्टिकुलर से आपको ये वाला कॉलम देखना है old tax regime वाला और new tax regime from first April two thousand twenty three से। ओके, क्योंकि अभी बीच में भी ये आया था, अपडेट किया गया था।
तो सबसे पहले देखिए जो मिनिमम रिबेट है फाइव लाख तक टैक्स जीरो रहेगा ओल्ड में, लेकिन New Tax Regime में सात लाख तक अमाउंट पर कोई भी टैक्स नहीं पड़ेगा। Standard deduction old tax regime में भी था और New Tax Regime में पहले नहीं था, लेकिन आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2023 से पचास हज़ार की छूट आपको एज अ स्टैंडर्ड डिडक्शन मिल जाती है। तो इस तरह से देख सकते हैं इफेक्टिव टैक्स फ्री सैलरी यहाँ पर जो ओल्ड टैक्स में थी वो साढ़े पाँच लाख थी, अब यहाँ पर जो न्यू टैक्स में है वो साढ़े सात लाख तक टैक्स फ्री है। जैसा कि हमने आपको पहले ही बताया कि अगर आपका साढ़े सात लाख रुपया है तो New Tax Regime के अकॉर्डिंग अगर आप टैक्स फाइल करते हैं, आईटीआर फाइल करते हैं, तो साढ़े सात लाख रुपया पर आपको कोई भी टैक्स नहीं देना होगा। ठीक है, और जैसा कि हमने बता दिया कैलकुलेट करके आया था मिनिमम ओल्ड टैक्स में साढ़े बारह हज़ार आता है और न्यू टैक्स में पच्चीस हज़ार आता है, तो इस पर रिबेट मिल जाती है, जीरो टैक्स रहता है। एच आर एग्जाम्पशन जो हाउस रेंट अलाउंस होता है old tax regime में है बट न्यू में नहीं है। Leave travel allowance, other allowance, standard deduction दोनों में अवेलेबल है, लेकिन जो लीव ट्रेवल अलाउंस है, अदर अलाउंसेज ये ओल्ड में है, न्यू में नहीं है। Entertainment allowance deduction as professional tax old में है, न्यू में नहीं है। परक्यूसाइट्स फॉर ऑफिशियल पर्पस ये ओल्ड में भी है और न्यू में भी है। Interest on home loan under section 24 B on self occupied और वैकेंट प्रॉपर्टी ये old tax regime में है, न्यू में नहीं है। Interest on home loan on let out property, ठीक है, जो प्रॉपर्टी पे आपने होम लोन लिया है उस पर जो है छूट डिडक्शन की New Tax Regime में रखी गई। डिडक्शन अंडर एट्टी सी, जो एट्टी सी के तहत डिडक्शन आते हैं आपकी सेविंग के, ठीक है, जैसे पीपीएफ हो गया, बीमा वगैरह हो गया, तो आपका ओल्ड में है, न्यू में नहीं है। चांसेस बन सकते हैं, जैसे कि हमने इससे पहले एक वीडियो आया था तो ऐसा कुछ लीक्स या रूमर्स आ रहे हैं, तो भविष्य में हो सकता है एट्टी सी को शामिल किया जाए, फिलहाल अभी कोई कंफर्मेशन नहीं है। Employ contribution to EPS old में है, एम्प्लॉयर्स कंट्रीब्यूशन टू ईपीएस ये ओल्ड में और न्यू में दोनों में है। Medical insurance premium eighty D, eighty U, eighty E और व्हीकल लोन एट्टी ई ई बी ये ओल्ड में है, न्यू में नहीं है। वहीं पर एटी जी जो डोनेशन वाला है और सेविंग बैंक अकाउंट इंटरेस्ट पर जो छूट मिल जाती थी eighty T T A and eighty T T B senior के लिए, वो अंडर सीनियर है, ठीक है, तो ओल्ड में है, न्यू में ये भी नहीं है। Other chapter sixteen A deductions all contributions to Agniveer corpus fund eighty C C H old में है, न्यू में नहीं रखा गया है। Deduction on family pension income, gifts up to five thousand, exemption on voluntary retirement ten under section ten C और exemption on gratuity under section ten sub section ten ये ओल्ड और न्यू दोनों में रखा गया है। वहीं पर exemption on leave encashment under section ten sub section ten A A ये न्यू ओल्ड दोनों में है। डेली अलाउंसेस है, transfer allowances for disabled person और कन्वेयंस अलाउंस ये न्यू ओल्ड दोनों में रखा गया है। तो इस तरह से आपको समझ ही आ चुका होगा कि जो कुछ इंपॉर्टेंट डिडक्शंस हैं ऑब्वियसली मान सकते हैं ओल्ड टैक्स में है, लेकिन जो आपको विदाउट सेविंग किए हुए New Tax Regime में आपको बेनिफिट मिल रहा है, वो ओल्ड में नहीं मिलेगा। ओल्ड में आपको एग्जेम्पशन पाने के लिए, डिडक्शंस को लागू करने के लिए उतनी सेविंग दिखानी पड़ेगी, आपका जेन्युइन होना चाहिए डिडक्शन, तभी आप अप्लाई कर सकते हैं। और साढ़े सात लाख की इनकम पर आपका कोई भी सेविंग नहीं ली जा रही है, तब भी आपकी जो है यहाँ पर New Tax Regime के अकॉर्डिंग टैक्स ज़ीरो आ रहा है।